Hello friends, welcome dot beauty YouTube channel. आज की video का टाइटल पढ़कर आप लोग समझ गए होंगे आज के video में मैं आपको थ्रेडिंग बनाने का पहला स्टेप पर video लेकर आई हूँ। इस video आप बिगनर हैं, थ्रेडिंग बनाना थ्रेडिंग बनाना सीखना चाहते हैं या फिर आप लोग पार्लर जाते हैं, पार्लर कोर्स कर रहे हैं और थ्रेडिंग बनाने की प्रैक्टिस पर है, तो ये video आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। इस video को फुल वॉच कीजिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा और स्किप मत कीजिएगा क्योंकि क्योंकि हम स्टेप बाय स्टेप मैं इसके अंदर थ्रेडिंग बनाने का पहला स्टेप की जो प्रैक्टिस है, जो बनाने का जो फर्स्ट स्टेप है उसके अंदर हमें आईब्रो बनाने के लिए आईब्रो धागे की ज़रूरत पड़ेगी। और आईब्रो बनाने का जो धागा है वो चालीस नंबर का होता है, आपको इजीली मार्केट से वो मिल जाएगा, आप उसे मार्केट से परचेज कर सकते हैं। कई बार आप लोगों के कमेंट मेरी video में होती है कि मैडम ये धागा कितने का है, तो मैं आपको बता देती हूँ। इस पर, इस पर जो प्राइस लिखा हुआ है वो फिफ्टी रुपीज़ लिखा हुआ है, बट बट आप लोग ये ऑनलाइन परचेज करेंगे तो आपको ये और भी डिस्काउंट में मिल जाएगा। आप लोग इस धागे को फर्स्ट स्टेप कवर करने के लिए भी ले सकते हैं, अदरवाइज आपके पास कोई और थ्रेड है तो आप उसे, उसे भी आप प्रैक्टिस के लिए यूज़ ले सकते हैं। तो फ्रेंड पर आपको बताने वाली हूँ, आईब्रो बनाने के लिए दोनों हाथों की प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। वैसे मुझे अपने दोनों हाथों की और एक हाथ से दोनों थ्रेडिंग बनाने की प्रैक्टिस है। मैं एक हाथ से भी दोनों थ्रेडिंग बना सकती हूँ और दोनों हाथों से भी दोनों थ्रेडिंग बना लेती हूँ, बट आप लोग बिगनर हैं, आप लोगों के लिए मैं अगर सजेस्ट करूँगी तो आप लोग दोनों हाथों से प्रैक्टिस कीजिए। दोनों हाथों से अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही जल्दी आईब्रो बना पाएंगे और साथ ही आपका जो आईब्रो का शेप है वो भी एकदम इक्वल होगा, एक प्रोफेशनल तरीके से थ्रेडिंग को बना पाएंगे। पहले प्रैक्टिस मैं आपको लेफ्ट हैंड में बताती हूँ कि लेफ्ट हैंड में आप प्रैक्टिस कैसे करेंगे। तो यहाँ पर आपको जो थ्रेडिंग का धागा है वो आपको खोल लेना है इस तरह से, इस तरह से इजीली ये खुल जाएगा। आप इसे अपने टीथ के नीचे दबा लीजिए इस तरह से, और यहाँ आपको चार से नीचे बल नहीं भरने हैं और आपको सात से ज़्यादा बल नहीं भरने हैं। यहाँ पर मैं इस धागे में बल भरती हूँ तो आप तरीका देख लीजिए। मैं थ्री फिंगर अंदर डालती हूँ एंड उसके बाद इसे इस तरह से खोलती हूँ और इस तरह से खोलती हूँ एंड इस वाली फिंगर को इस धागे में फंसाते हुए बल भरती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। और मैंने सिक्स बल भर लिए, छः बल भर लिए। के अंदर जो धागा है हमारा, जो स्पेस है वो आपका हो जाएगा छोटा, लेकिन इसको आप बड़ा कर लीजिए इस तरह से। हमारा जो थंब है, अंगूठा है, वो इस तरह से रहेगा। ओके, और इस तरह से धागा चलेगा। इसे राइट हैंड में प्रैक्टिस करनी है और लेफ्ट हैंड में प्रैक्टिस किस तरह करनी है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सेम हमारा वही प्रोसेस होगा। आईब्रो थ्रेड को आप खोल लीजिए लीजिए और इसे दांत के बीच में दबा लीजिए इस तरह से। राइट हैंड में धागा रहेगा और लेफ्ट हैंड को अंदर डालेंगे। डालने के बाद इस तरह अंदर डालेंगे और इस तरह एक, दो, तीन, चार, पाँच। मैंने यहाँ पर पाँच बल भर लिए। आप छः भी भर सकते हैं, चार भी भर सकते हैं, सात भी भर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ज़्यादा अगर आप बल भरेंगे तो आपका जो थ्रेड है वो तो चलेगा, बट जो आपका जो हेयर्स है वो अच्छे से निकलेंगे नहीं और साथ में स्किन को कट करेंगे। इस तरह से बन जाएगा। और यहाँ पर पकड़ा हुआ आप चाहे तो इसे अंगुली में इस तरह कर सकते हैं। इस तरह डालने से हमारा जो धागा है, अंगूठे पे टिकने वाला जो धागा है वो अच्छे से वर्क करेगा। जैसे हम स्विच को ऑन ऑफ करते हैं ये बिल्कुल उसी की तरह वर्क करेगा जब हम थ्रेडिंग बनाएंगे। तो इस धागे को चलाने का जो होगी आपकी वो इस तरह से होगी। तो फ्रेंड्स देखा आपने, दोनों हाथों से आपको इस तरह से प्रैक्टिस करनी होगी और ये प्रैक्टिस आपको एक या दो दिन में नहीं, आपको लगातार काफ़ी दिनों तक आप इसे प्रैक्टिस कीजिए। अपने हाथों को इस प्रैक्टिस पर सेट कीजिए और जितनी जल्दी आप अपने हाथों को सेट कर पाएंगे उतनी ही जल्दी आप अपने थ्रेडिंग को बनाने की कोशिश कर पाएंगे। दोनों हाथों से थ्रेड को चलाने अच्छे से जब सीख लेंगे उसके बाद आपको क्या करना है, प्रैक्टिस के लिए सामने वाले बंदे की ज़रूरत पड़ेगी। आप उसका इस तरह से लेफ्ट हैंड रख लीजिए, लेफ्ट हैंड आप उसका ले लीजिए और आपको एक पेन लेना होगा, उससे आपको उस तरह से आप थ्रेडिंग की शेप बनाइए, क्योंकि अभी आप बिगनर हैं, सीख रहे हैं, तो अपनी थ्रेडिंग स्टार्टिंग में आपको कोई भी नहीं देगा। तो आप इस तरह से ड्रॉ कर लीजिए अपने आ, सामने वाले के लेफ्ट हैंड में इस तरह ड्रॉ कर लीजिए थ्रेडिंग। थ्रेडिंग ड्रॉ करने के बाद आप अपने थ्रेड चलाना सीखा है लेफ्ट हैंड से, यानी कि उल्टे हाथ से जो आपने थ्रेड चलाना सीखा है उल्टे हाथ से बनाइए। इसको बनाने के लिए आप पीछे की तरफ चले जाइए, क्योंकि जब मैं उल्टे हाथ की थ्रेडिंग बनाती हूँ तो वहाँ पर मेरी पोजीशन पीछे की होती है। ठीक उसी तरह आप पीछे चले जाइए और पीछे जाने के बाद आप इस थ्रेडिंग के नीचे से जो हेयर्स हैं वो थ्रेड से निकालने की प्रैक्टिस करें। ओके, उसके बाद ऊपर के जो हेयर्स हैं, जो हेयर्स दिख रहे हैं एक्स्ट्रा हेयर्स, उन्हें आप निकालिए। गोल शेप डालते हुए भी हमें धागा चलाना होगा, इससे आपको आइडिया होगा कि हमें अपने धागे को किस तरह मूवमेंट देना है। तो ये आपकी इस तरह से प्रैक्टिस हो जाएगी। आप अपने प्रैक्टिस के लिए और भी नीचे बनाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार आपको जब राइट हैंड के थ्रेड हैंड का धागा चलाना बताए तो राइट हैंड पे आप राइट हैंड पर इस तरह से थ्रेड को ड्रॉ कर लीजिए, थ्रेड बना लीजिए। आप ड्रॉ करने के बाद आप यहाँ से जो है नीचे से बाल और ऊपर से बाल एक्स्ट्रा जो हेयर्स है वो निकालिए। इससे आपकी जो प्रैक्टिस है बहुत अच्छे से होगी। आपकी जो प्रैक्टिस के लिए आप और भी नीचे बना सकते हैं। जब आपकी दोनों तरफ से प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप सामने वाले के पूरे फेस की थ्रेडिंग इस तरह से कंप्लीट कर पाएंगे। आप अपने लेग पर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, हैंड पर भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छी होगी, उतनी ही जल्दी आप किसी के फेस पर भी थ्रेडिंग बना पाएंगे। तो प्रैक्टिस जब बहुत अच्छे से इस तरह हो जाती तो आप किसी के फेस को ले लीजिए, उसके उनके फेस पर भी आप थ्रेडिंग बना लेंगे। आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके लिए थोड़ा बहुत भी हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मेरे चैनल पर आपको आगे भी इसी से रिलेटेड वीडियो और भी मिलेगी। साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। Thanks for watching my video. मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।